सुरज उगने से बदलते हैं एधरा आस्मा चलते रहने से हो जाती है हर मुश्किल आस्मा चिन्ता को छोड़ कर आओ कर ले मन में शुब चिन्तन हर पल को कर ले सफल सफल कह रही है ये पवन सवार ले सुधार ले कर समस्य का समधान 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 जो की आपका अपना करिक्रम है आपका पसंदिदा करिक्रम है मित्रों कई बार लोग ये सोचते हैं कि यदि हम भगवान से जुड़ जाएंगे तो कहीं अपने कारोबार से हम दूर ना हो जाएं अपने परिवार से हम दूर ना हो जाएं या कहीं हम अपनी जो जिम्मेवारियां हैं उनसे हम कहीं दूर ना हो जाएं लेकिन राजयोग के माध्यम से हम लगातार ये सीखते चल रहे हैं कि राजयोग हमें अपनी जिम्मेवारियों को कहीं अच्छी तरह से निभाना सिखाता है और साथ ही ये भी सिखाता है कि तुम्हें अपने परिवार में रहना है अपने कारोबार में रहना है और अपनी सभ जोड़ना अर्थात सारी विरिक्ष से जोड़ जाना भगवान सभी मनुश्यात्माओं के हैं और जैसे वो सब को प्रेम देते हैं वैसे ही जब हम उनसे जोड़ते हैं तो हमारा भी प्यार सब से हो जाता है हम सभी को सब कुछ दे पाते हैं ये नहीं कि हम उनसे कट आफ हो ज नहीं होता, दुनिया की महबबत में मिलती है रुस्वाई पर उसकी महबबत में कोई बदनाम नहीं होता, तो इसलिए राजियों के माध्याम से हम लगातार उससे महबबत करना सीख रहे हैं आदर्णियों भ्राता जी के साथ, आए इस सीख को आगे बढ़ाते हैं और उनका अभी नंदन करते हैं, भ्राता जी बहुत-बहुत स्वागतार अभी नंदन है, एक भ्रांती जो जिसकी मैं चर्चा कर रहा था, कि जो लोगों के मानस पटल पे है, कि आध्यात मर्थात शायद जिम्मिवारियों से पूरी तरह से विमुख हो जाना, लोग जैसे आपको भ देखते होंगे, कि सफेद वस्तर आपने पहन लिए, परिवार से आप अलग हो गया, तो भी लोगों के मानस इक्ता बन जाती है, कि शायद हमें भी सब को छोड़ छाड़ के जाना पड़ेगा, क्या कहेंगे इसके? देखिए, हमारी ये बहुत बड़ी ओर्गेनाइजेशन है, और इसके द्वारा भगवान, इस अंसार को, युक को वदलने का दिव्य कारिये करा रहे हैं, इसलिए कुछ dedicated कारिये करता तो चाहिए हैं, समर्पित, बिल्कुल जो पूरे मनो योग से इस कारिये में लग है, और न सब को करना है, इसमें तो जो बहुत स्वतंत्र हैं, जिन में ऐसी योगिताएं हैं, और जो एक संगठन में सहज रूप से, निर्विगन रूप से रह सकते हैं, वो ही ये कारिये कर सकते हैं, यहां से भी सब को वो स्विकृति नहीं मिलती है, सब को अपने कारिये ओछिंगे Dharma और राज योग तो एसी चीज जो अंतरिक योगिताओं को बढ़ाता है कर्म में हमें एक उसलता प्राप्थ कराता है हमने देखा कि बहुत सारे लोगом使 през से होंगे हजारों जो भिन-भिन फिल्ड में हैं और अपने फिल्ड में राजयोग के माध्यम से बहुत सफल हो गए बहुत आगे बढ़ गए म्यूजीशन हमारे पास हैं म्यूजिक का कारिय किया अब जब वो अपना म्यूजिक का प्रोग्राम देते हैं तो लोग एंजोए करते हैं और मैं भी उन्हीं सिखा देता हूं कि आप एंजोएमेंट रखो अपने अंदर भी means you have to enjoy your own music first the audience enjoy करेंगे तो हरक छेत्र में कोई कवी है तो कवित्व के छेत्र में कोई साहितकार है तो साहित के छेत्र में कोई ग्रहनी है तो उस छेत्र में अगर वो राजियोग का ठीक ठीक अभ्यास करें तो उसके कर्मों में कुसलता आएगी अनेक योग्यतां उसमें बढ़ेंगे और उसको इ और वैसे भी गीता में कहा भी गया ब्राताजी कि योग कर्म सन्यास नहीं सिखा रहा है राजयोग बलकि कर्म में कुशलता प्रदान कर रहा है आपकी क्षमताओं को बढ़ा रहा है लेकिन शायद इस चीज़ को लोग नहीं समझ पाते हैं और यह समझते हैं जैसे कल भी हम र चीटर बना ही रहता है क्योंकि ऐसे कही नगया केस हो जाते हैं लोगों को ऐसे चीज़ों से फेस करना पड़ता है लेकिन हमारे यहां को यह ऐसी बात नहीं इसलिए किसी को इनची जो से डरनने की ज़़र्तने हजयोग सीकें अपने घर घरस्त में रहें जो कारी करते हैं वही करें और उनको और एफिशेंट बनाएं बिल्कुर, प्रते जी मैं आपको मेल्स के और लिए चलता हूँ, ये पहला मेल हमारी पास साया है आजाद जी का और ये कहते हैं ओम शांती, ये मेरी जिंदगी और मौत का सवाल है मैं काम को जीतना चाहता हूँ अर्थात काम विकार को मुझे ज्यान में आए हुए चार मास हुए हैं इससे पहले मैंने अंजाने में पाप कर्म कर दिये मैं रात को चैन से सो नहीं सकता हूँ क्योंकि मुझे ऐसा लगता है आपको ये मेल लिखा है क्रिपिया मुझे कोई राह दिखा है ताकि मैं शारिरिक बल बौधिक बल और मानसिक बल को प्राप्त कर सकूँ ये समझ से बहुत यूको के सामने आ गई है जब वो अपने यूवा काल में होते हैं इसको अबोध काल कहा जाता है 14-15 साल की आयू से 20 साल की आयू तक तो वो कई ऐसी गलतियां करते हैं बुरे संग में आते हैं कामवासना के अधीन हो जाते हैं तब उन्हें पता नहीं होता वो इसे मैं बिल्कुल ओपिनली कहता हूँ एंजोइमेंट समझते हैं लेकिन देर देरे उन्हें अनुभो होता है कि उनकी एक आगरता नस्थ हो रही है उनकी सारे रिख सक्तियां भी छेन हो रही है कईयों को कई बीमारियां पकड़ लेती है कईयों को जीवन में फिर सुक से आनते नहीं मिलती है और नीद में उन्हें बुरे स्वपन आते हैं कई तरह की इन्होंने पिलिका ब्रता जी की नीद नहीं आती ठीक से इन्हें तो फिर मनुस सोचता है कि अब इस मार्ग से हट जाना चाहिए तो यह मैं इसको एप्रिशेट करूँगा कि यह राजयोग के मार्ग पर आ गए हैं तो अब निश्यत रूप से मार्ग इनका चित सुद्ध होगा और बहुत अच्छी तरह ही अपने लाइफ को एंजोए करेंगे नहीं तो बहुत सारे युवक हमें ऐसे मिलते हैं जिन्होंने अपना ये युवकाल इस गंदगी में विता दिया बुरे संग में पढ़कर और पूरा जीवन अपश्यताप की अगनी में जल रहे हैं न गरस्त जीवन का सुख वो ले रहे हैं न संबंदों में मिठास है न कामकाज में मन लगता है इरीटेट रहते हैं डिप्रेस रहते हैं एक तरह से जीवन का सुख चला गया है और इन्होंने भी लिखा ही बाताजी कि इनके जीवन और मृत्यों का प्रश्ण है मतलब ये इतने ज़्यादा निराश हो गए हैं कि आगे क्या करो कुछ समझ है निराश होने की आवश्चता नहीं इन्होंने प्रभु मार्ग अपना लिया है मैं ऐसा कहूंगा ये अपने परंपिता की सरण में आ गए हैं चाहे पूर्व जनम इस जनम में जो कुछ पहला इसका हिस्सा है कुछ भी इनके द्वारा हुआ है या कैसे भी समय से ये गुज्रे हैं अब इन्होंने राजियोग का मार्ग अपना लिया तो बहुत अच्छी फ चीज से बाहर निकल जाना है और इसी खोज में इससाय दिये हमारे पास आये हैं मैं कुछ चीजे इनके लिए कहूंगा और अगर ये इसको अपनाएंगे तो बहुत जल्दी छे मास में ही इनको चित एकागर होगा और ये सब चीजे मैं ऐसा कहूं के कामवासना एक एसी च जो अंदर में एक उत्टेज ना पैदा करतی है करमेंद्रीयों में एक अग्नी जैसी पैदा कर देती है और मनुस इससे दुखी होने लगता है तो इनका चित भी चानत होगा करमेंद्रीयाँ भी चानत होगी तो एक तो इन्हें सबेरे थोड़ा जलदे उठना है अपने द प्रकर्ति का सुख लेंगे, ये जेस्ट उपर की ओर देखकर विचार करेंगे, कितना सुन्दर संसार है, प्रकर्ति कितनी सुन्दर है, ये जीवन का आनंद लोग मीज कर रहे हैं, सो कर, ऐसे समय में सब सोय हुए हैं, जब परमातम प्यार वरस रहा है, जब उसकी ब्लेसिं आनंद देने की आवशकता है, तो उस आनंद में जो ये बह गये थे, जो च्छनिक था, जो विनासकारी था, उससे बिलकुल ये हट जाएंगे, डिटेच हो जाएंगे, क्योंकि ये चीज़े ऐसी हैं, कि मन उसे ने छोड़ तो देता है, लेकिन मन बार-बार उदर बठकत है, मन में बार-बार उस तरह के संकल पाते हैं, बार-बार उस तरह के स्वपनाते हैं और मनुस दुख ही हो जाता है, तो सवेरे से सुन्दर विचारों से ये अपने को चार्ज करेंगे, एनरजेटिक करेंगे, आनंदित करेंगे, विशेश रूप से मैं ये कहूंगा, फि इनकी एक आगरता बहुत अच्छी हो यह नहीं सकती क्योंकि जो विशेवासनाओं में रहा हो उसका चित एक आगर नहीं होता है यह अच्छे गीत बजाएं यह परमातम प्रेम में मगन होने का अभ्यास करें यह अभ्यास इनको बहुत काम देगा एक आगर चित को करें मन चेड़ी यह खरीद लें और उसके माध्यम से यह सवेरे के टाइब को एंज्योए करें यह एक आगरता की खींचातान में अभी बिल्कुल नहीं जाएंगे एक अभ्यास जो इने विशेश रूप से सवेरे बहुत अच्छी तरह करना है मैं आत्मा यह देहे अलग चाहूं तो जैसा मैं कह रहा हूं इनको कंसंट्रेशन छोड़के मेटेशन की और जादा अध्रसर होना है यानि मन में सुन्दर विचार उत्पन करने है कुछ दिनों के लिए इने एक चीज और अपना लेनी चाहिए भोजन न केवल सात्विक भोजन लेकिन यह कच्छा भ अध्रसर का भोजन लें फ्रूट और सलाद पर और कच्छी सब्जीयों पर रहें फिर सब्जियां खाएं भले उन्हें बॉयल कर लें आ सब्जी बना लें इस तरह भोजन को बहुत लाइट कर दें तो यह जो भोजन है यह हमारे अंदर को बहुत सुद्ध कर देता है काम वासना को नस्ट कर देता है इन्हें लाल में चाय आधी बहुत जादा तले भुने चीजे यह सब खाना छोड़ देना है ताकि कर्मेंद्रियां श्यान्त हो जाएं और विशेस रूप से लसुन प्याज का तो परफेक्टली त्याग क्योंकि यह काम उत्तेजक हैं दोनों इनका पूरी तरह त्याग करके और ऐसे ही स्याम के समय भी यह आधा गंटा मेटेशन में अवस्य व्यतीत करें रोज इस्वरी महावा की सुनने सेवा केंद्र पर जाएं और इन्होंने जो थोड़े यह विकर्म कर लिए हैं इसको नस्ट करने के लिए यह वहां जाकर यग दो तीन चीज़ें विशेश करके मैं जानना चाहूंगा इस विशे में क्योंकि आजकल का जैसे यूवा वर्ग है या जैसे हम यूवा काल की और बढ़ रहे हैं तो कई बार सही मार्ग दर्शन हमें प्राप्त नहीं होता चाहे माता-पिता का चाहे शिक्षकों का तो ऐसे जो ग्यान है वो नीम हकीम खत्रे जान वाली जो इस्थिती होती है वो ऐसे बच्चों के साथ देखने को मिलती है तो शयद ऐसी स्थिती आ जाती है ऐसे में आप यूवाओं को भी पैरेंट्स को भी टीचर्स को भी सभी को क्या संदेश देंगे ताकि हमारा जो ये यूव बहुत इंपोर्टेंट एक समय होता है उनके जीवन का कैसे वो सेफ रह पाएंगे। सभी यूगों को कहूंगा ये टाइम रियली बहुत इंपोर्टेंट होता है इसमें यदि कोई अपनी शारी रिक सक्तियों को भी नस्ट कर दे तो बहुत दिक रूप से वो डेमेज हो जाता है लंबे काल के लिए और इसका खामियाजा उसे लंबा समय जीवन में भुगतना पड़ता है किसी को इरिटेशन के रूप में किसी को डिप्रेशन के रूप में किसी को जीवन में सफलता के रूप में तो किसी को एकागरता नस्थ होने के रूप में पढ़ाई में थोड़ा एकागरता चाहिए वान लोग आगे चलके बैंक में एंपलोई लग गया उसको बहुत एक आगरता चाहिए नहीं तो कुछ का कुछ करेगा और वो फैल हो जाएगा माँ पर इसलिए युवा वर्क को प्योरीटी पर विशेश ध्यान देना चाहिए सारी दिख परिवर्थन आते हैं और विशेश रूप से यह चीज जानने की है माबाप अगर बहुत विश बहुत गंदे हर्मों सोते ही हैं फिर अगर उनका खान पान बच्पन से गंदा है आजकल जो रोयल फैमिली कहलाती है ना उनमें सराव और मांस तो common बात है माताइं अपने बच्चों को खिलाती हैं दादियां अपने बच्चों कुछ नहीं है इसके बिना तुमारा जीवन कुछ नहीं है वो समझते हैं कि शारिरी ग्रोथ इससे जोड़ा हुआ है लेकिन इससे मन सी ग्रोथ बिलकुल नस्थ हो जाता है और ऐसी नारियों को मैं कहूंगा यह सब छोड़ यह आसूरी चीजे हैं इनका उप्योग अपने बच्चों को न करें अगर तुम अपने बच् सारी रिग्रोथ होगी लेकिन सेक्सवल फिलिंग बढ़ेंगी वो गलत मार्क पर जाएंगे जो आजकल यह बहुत गलत योनसोशन की चर्चाएं जहाता होती हैं यह सब इनकी देन हैं तो खान-पान को अपने को सुद्ध करें विचारों को सुद्ध करें सभी युवक सत- गंदी फिल्में गंदे टीवी पर जो चितराते हैं उनको देखने से परहेज करें क्योंकि वो इनके जीवन को नस्ट करने वाली चीज है तो लक्स रखें हमें मानसिक रूप से अपने को सुद्ध रखना है चरित्र को स्रेश रखना है अपनी एक आगरता को बढ़ाना है इसलिए इस गंदगी की ओर नहीं जाना है बहते जी कई बार संग बहुत ज़्यादा एक क्या कहें इंपोर्टेंट फाक्टर है इन चीजों के लिए कि जैसा संग होता है वैसा ही इन लोगों को रंग लगता है कि संगी सांथी यदि वैसा कर रहे हैं वही चर्चाय हो रही अनेक यूकों के घरों से मुझे फोन आते हैं मातें फोन करते हैं उनके फादर फोन करते हैं हमारा बच्चा अभी 18 साल का जुआ खेल रहा है सराप पी रहा है रात को 12 एक बज़े घर पर आता है हम कुछ कह ही नहीं सकता मरने बानने को तयार हो जाता है तो ये बुरे संग का प्रभाव है यूव किस तरह अंधकार में भटक गए हैं कई तब उन्हें होस नहीं रहती बाद में चल कर उनकी आंके खुलती हैं तुम कहां थे इसलिए मैं कहूंगा सभी यूगों को बुरे संग से बचें इंपोर्टेंट लाइफ का ये पिरियड होता है इसमें स्ट तुम्हें क्या करना है आओ हमारे साथ enjoy करो सराप भी रहे हैं और कुछ घलत चीज़ों में लगे हैं कुछ ऐसे लोग होते हैं ऐसे बच्चे होते हैं जो गलत तरीकों से पैसा ले आते हैं घर में चोरी करते हैं और वो इस तरह को enjoyment समझते हैं लेकिन मैं अपने यूव को क का नाम रोशन करना चाहते हैं जो अपने जीवन में कुछ महानकारिये करना चाहते हैं वो इन व्यस्नों से विकारी साथियों से बिलकुल बचें अच्छे संग में रहें और अपना एक लक्स बना लें कि मुझे तो पढ़ाई पर concentrate करना है मुझे तो अपने माबाप की इंसान बनना है बिलकुल तो यूवा वर्ग इस बात का ध्यान रखे ब्राता जी एक लक्ष जरूर निर्धारित कर लें क्योंकि लगता है कि जिसके जीवन में एक लक्ष होता है महान बनने का आगे बढ़ने का चाहे वो एकेडमिक्स में हो चाहे किसी भी फिल्ड में हो तो निश्रीत रूप से इन चीज़ों से वो जादा तर मुक्त रहता है और जिनके जीवन का कोई बड़ा लक्ष नहीं होता है तो कहीं न कहीं इन चीज़ों के आदी तो हो जाते हैं तो एक बात ब्रताजी रहे कि चलिए यूवा वर्ग अपने संग का ध्यान रखे अपन एक सुंदर लक्ष बनाए और उसके लिए अपने आपको डेडिकेट कर दे लेकिन कहते हैं कि बच्चे या जब वो बड़े हो रहे हैं जब अपने किश्वरा वस्था में है तो कच्चे घड़े के समान होते हैं कोमल पौधे के समान होते हैं उनको किसी भी शेप में ढाला अपने अपने में लगे हुए हैं और आजकल तो क्या हो गया जब से इलेक्ट्रोनिक्स के साधन बने हैं लोगों को टाइम ही नहीं मिलता है जितने कामदंदे बढ़े हैं दूसरों की और तो छोड़ो वो अपने बच्चों की और भी देख पाए इसका भी उनके पास रहे हैं हमारे टीचर्स को बुरा तो अवस्च लगेगा लेकिन टीचर्स को खुदी सीखने की जोरत पढ़ रही है वही सिग्रेट बहुत पीते हैं क्लास में कोई कोई तो सराप पी के चले जाते हैं कोई क्रोध बहुत करते हैं morally they are not so great कि बच्चे उन से कुछ सीखें या बच्चे उनका सम्मान करेंगे और टीचर्स को क्या है जो पढ़ लिया रट लिया वो आके पढ़ा दिया एक तो लेक्चरार ऐसी भी हमें मिली जिनने ट्यूशन किया हुआ है कि पहले मुझे पढ़ाओ फिर मैं जाके स्कूल में पढ़ाओंगी अब बोलो ऐसे लेक्चर चरित्रवान है स्वयम चरित्रवान है मैं इस बात को अंडरलाइन करूँगा अगर उसके विचार बहुत सुन्दर हैं महान हैं सुम्यता से भरे हुए हैं तो वो अपने बच्चों को अच्छे चीजे सिखाती हैं शिखा रही हैं बहुत माताओं के मेरे पास समचार आते ह माताओं अपने बच्चों को ऐसा ट्रेंड कर रही हैं आज भी केवल जीजा भाई की बात ही ने जिसने सिवाजी को तयार किया आज भी कुछ माताओं ऐसी हैं जो अपने बच्चों को अच्छी शिक्षाएं देती हैं बड़े प्यार से सिखाती हैं लड़कियों को किताबों में है उन्हें अच्छी चीजे भी सिखाएं हम तो चाहेंगे हमारी एजूकेशन का स्वरूप थोड़ा टर्न हो और यह मोरल एजूकेशन टीचर खुद देने लगे हाला कि हमारे भी इस विद्यार लेकि और से भी दी जा रही है लेकिन टीचर का प्रभाव ज्या कहता हूं कि अगर देश का निर्मान कोई कर सकता है तो वो शिक्षक लेकिन शिक्षक को सक्चे अर्थों में शिक्षक बनना पड़ेगा बिलकुल है डॉक्टर राधा कृष्ण ची ने भी कहा था ब्रता जी कि राश्ट का निर्मान संसद में संभव नहीं है यह विद्या एक बात जो प्रता जी आजाद ने कही थी कि अभी रात को सोनी से पहले भी उसके अंदर बहुत ज्यादा भै होता है कि कहीं मुझे एक तो नींद ठीक से आएगी या नहीं आएगी और यदि आई भी तो कहीं जो उसने एक स्वपन दोश की बात कही थी कहीं वो ना हो तो ऐसी उखापो की स्थिती में जो है इतना तनाव में है टेंशन में है कई युगा संभवता ऐसी स्थिती से गुजहर रहे हों वो क्या करें रात को सोने से पहले हम लोग यह करा ही रहे हैं अपने यहां आने वालों को के सोने से पहले अगर ऐसी स्थिती है तो आदा गंटा करेंगे और आदे गंटे में spiritually अपने को तयार करें कुछ 15 मिन अच्छे साहित का द्यन करें हमारे यह बहुत अच्छे साहित हैं जिन हम अव्यक्त महभाग कहते हैं उनमें गूड ज्यान भरा हुआ है मनुसके दिमाग को खोल दे उसके विचारों को महान बना दे 10 मिन्ट भी को भी जाए तो उसको माइन नहीं करना है उसको लाइटली लेके समाप्त कर देना फिर से अपने विचारों को सुद्ध कर लेना चाहिए इसलिए उसमें बहुत जादा परिशान भी नहों अगर ऐसी स्थिती किसी की बंती भी है क्योंकि यह जो purity का मार्ग है जो सुद्धी इसा नहीं कि चार मास से इनोंने घ्यान लिया और उससे पहले जीवन तो कैसा था चार मास में आते ही यह सब को ठीक हो जाएगा it can take some time, some months, some years तो अच्छी तरह से साधनाओ के पत पर चलें और इस विश्वास के साथ कि अभी ये सब को ठीक हो जाने वाला है तो ठीक हो गा ही बिल्कुल, पास्ट में जो चीजें बहुत गहरी हो जाती है जैसे इन्होंने भी कहा कि कोई बड़ा पापकर्म हो गया है तो वो चीज न चाहते हुए भी बार-बार-बार आती रहती है देपिय आपने बताया कि दिन्चरिया बहुत अच्छी हो अपने आपको पॉजिटिव चीजों में लगा है लेकिन कई बार जब यह बहुत ज्यादा हावी हो जाता है तो व्यक्ति डिप्रेशन के स्थिति में जाने लगता है या कुछ सोचने विचारने की शंता भी नहीं रहा जाती और कई बार neo फिर से वह ही जाने कर इच्छा होने लगती है ऐसी कंडिशन में क्या करें। एक क्लैस होता है। वो असुद्धी और अब की सुद्धी दोनों के बीच में एक अच्छा संगर्स होने की संभावना रहती है। लेकिन हम राज्योग के अभ्यास में स्वमान की प्रेक्टिस कराते हैं। पांच स्वरूपों का अभ्यास करना सिखाते हैं। आत्मा का अनादी स्वरूप, उसका आदी स्वरूप, उसका पुझ्य स्वरूप, वर्तमान का ब्राह्मन स्वरूप, और अंत का फरिष्टा स्वरूप। इन पांच स्वरूपों का ब्यास करने से इस रेष्टी स्मर्तियां हैं, इनको बार बार अपने अंदर लाने से पास्ट की स्मर्तियां भूलने लगेंगे और लाइन के लिए हो जाएगे। चलिए, बहुत सुन्दर बार ब्राताजी आपने रखी है, विशय सच मुझ बहुत गंभीर था, इसलिए लगा कि इसमें बहुत ज्यादा स्पस्टी करेंड की आविश्यक्त है और आपने सुन्दर प्रकाश दिया है, जो ऐसे अंधेरे में है यूवर, उन सब के लिए आ जिसमें हमें निर्णय करना होता है कि जीवन को हमें किस ओर ले जाना है, बहुत ही नाजुकपल है, यद्यपी, माता-पिता, शिक्षक, समाज, सब की जिम्मेवारी बनती ही है, लेकिन जीवन आखिर हमारा है, हमें भी अपने विवेक का प्रयोग अवश्य करना चाहिए, आजाद ने हमें ये मेल लिखा था, तो आजाद मैं यही कहूंगा कि चंदरशेखर आजाद भी हमारे देश में जब याद किये जाते हैं, बच्चा बच्चा उन्हें कितने प्यार और सम्मान से याद करता है, क्योंकि उसने अपना जीवन देश के लिए कुरबान किया थ उसने कुछ ऐसा किया था, जिसके माद्धियम से आज भी लोग उन्हें याद करके अपनी जीवन में उनको लाने की कोशिस करते हैं, वैसा ही आदर्श बनने की कोशिस करते हैं, आपका भी नाम आजाद है, क्योंना आप भी ये ठान लें, कि मुझे भी देश के लिए, समा हो जाती है, इसलिए निराश बिलकुल ना हो, जो भी ऐसे गलत रास्तों पे निकल गए हैं, उन्हें से हम यही आशा करेंगे, उम्मीद करेंगे, कि वे सत्य पत पर चलें, और अपनी जीवन के माद्धियम से औरों को भी प्रेड़ना प्रदान करें, हमारी बहुत सारी श करेंगे, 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